देखिए, एक तेईस साल का युवक sachin शर्मा, जिसकी की दुर्घटना होने के बाद चोट लगी, गंभीर चोट लगी पैर में, और उसके इलाज के लिए राजधानी jaipur की सवाई मानसिंह हॉस्पिटल, जिसकी ख्याति पूरे भारत के अंदर है, यहाँ इलाज कराने आया, परंतु प्रशासन की और पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ की गलती के कारण मिसमैच करके उसका ब्लड ग्रुप का, दूसरा ब्लड ग्रुप का ब्लड उसको चढ़ा दिया गया, जिससे उसकी मौत हो गई। ये गंभीर लापरवाही के कारण उसकी मौत हुई है, ये हत्या है।
मैं सुनील भदैया बोल रहा हूँ प्रदेश अध्यक्ष
आपका प्रशासन का एकमात्र काम ये है, आपका स्टाफ का एकमात्र काम ये है कि जो भी मरीज आए उसका इलाज करना। अरे रक्षक ही भक्षक बन गए।
अरे बिज़ी क्या है, यहाँ बच्चा मर गया यार, यहाँ मोर्चरी पे बैठे हुए धरने पे क्या बिज़ी है, क्या क्या बिज़ी है बताओ।
इलाज कराने के लिए आदमी हॉस्पिटल आता है, कभी कोई कैंची छोड़ देता है, कभी कोई पत्ती छोड़ देता है, कभी कोई नैपकिन छोड़ देता है, और अब तो हद कर दी। आपको ये तक पता नहीं कि उसका ओ पॉजिटिव है और आपको ए बी पॉजिटिव ब्लड चढ़ा दिया। ये क्या अंधेर नगरी चौपट राजा हो रहा है? आपके मार्फत से मैं कहना चाहता हूं, राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल जी शर्मा, उप मुख्यमंत्री दो दो बने हुए हैं, स्वास्थ्य मंत्री तुरंत प्रभाव से प्रसंज्ञान लेकर जो भी अमला, नॉट ओनली नीचे वाला कर्मचारी, कोई नर्सिंग स्टाफ स्टाफ नहीं, नीचे से लेकर ऊपर तक उस समय जो भी आदमी मौजूद थे, तुरंत प्रभाव से उनको बर्खास्त किया जाए।
हाँ नमस्कार सर, मैं सुनील भदैया निवेदन कर रहा हूँ, प्रदेश अध्यक्ष नेशनल जो बच्चा जो मर गया है, मोर्चरी पे हम धरना मामला देखो, और और मन मामले तो एक्सीडेंट के होते हैं, कहीं कोई आदमी ज़्यादा होता है, ये सीधा सीधा आपके प्रशासन से जुड़ा हुआ मामला है।
साथ ही एफआईआर दर्ज करके 302 हत्या का मामले में उनको सजा दिलवाई जाए, उसकी कार्रवाई हम भी करेंगे, निश्चिंत रहे, हम भी लगे हुए हैं यहाँ पे मोर्चरी पे बैठे हैं।
तो गलती है उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करो सर, हमारे
साथ ही जो एक, क्योंकि इकलौता एकमात्र पुत्र है, वो एकमात्र पुत्र होने के कारण और उसकी जान चली गई, जान वापस आने वाली नहीं है, इसलिए कंपनसेशन के रूप में परिजन को एक नौकरी तथा परिवार को एक करोड़ रुपया मुआवजा तुरंत प्रभाव से अभी की अभी उपलब्ध करवाया जाए, तभी हम यहाँ से परिजनों के साथ हटेंगे, क्योंकि ऐसी लापरवाही हमने पूरे जीवन में नहीं देखी।
नहीं तो हम तो फिर धरने पे बैठे ना, हम कैसा क्या करें? आप कार्रवाई का कुछ दोगे तो हम कार्रवाई करेंगे। ये तो सिंपल सा है सर। तो आप आपके आपके प्रशासन से किसी को यहाँ भेजो हमारे पास मिलने, या फिर हम उधर आए, किसी को यहाँ भेजो, एडिशनल एडिशनल प्रिंसिपल को भेजो, सुप्रिटेंडेंट को भेजो।
पहली बार ऐसा हुआ है कि ब्लड ग्रुप का ही नहीं पता किसको क्या चढ़ा रहे हैं, कोई जानकारी नहीं है। हम कल भी यहाँ पे आए थे, कल यहाँ पे आकर अधीक्षक महोदय से मिले थे, उन्होंने कहा था हमारी जांच कमेटी जांच होती रहेगी, हमें जांच से मतलब नहीं है, नीचे से लेकर ऊपर तक उस समय जो भी मौजूद हो, यह मिसाल होनी चाहिए कि भविष्य में ऐसी घटना, अरे सवाई मानसिंह हॉस्पिटल jaipur का, राजस्थान का, हिंदुस्तान का माना हुआ अस्पताल है, अरे यहाँ अगर सुरक्षित नहीं है आदमी तो कहाँ सुरक्षित है, कहाँ जाएगा आदमी?
आप आपके प्रशासन की तरफ से कोई तो बात करने आ जाए यहाँ मोर्चे।
आप कह रहे हो कोई चिरंजीवी योजना लाता है, फिर सरकार बदल जाती है तो दूसरी योजना आ जाती है। योजना, अरे योजना क्या करेगी, इलाजी ढंग से पैसे ले रहे हो, पच्चीस पच्चीस लाख, पचास पचास लाख रुपए आप कह रहे हो देते हैं हम, छह लाख प्रधानमंत्री जी दे रहे हैं, इलाज ही नहीं हो रहा। Ward boy, nursing staff, doctors और अधीक्षक, प्रिंसिपल, अरे सबके सब, अरे आप कर रहे क्या हो? आपको लाखों करोड़ों रुपए के रूप में तनख्वाहें मिल रही है, आपके पास मॉनिटरिंग नहीं है। तुरंत प्रभाव से हमारी मांगे मानी जाए तभी हम यहाँ से हटेंगे। भारत माता की।
sachin मेरा भाई था, कोटपूतली में वो नौकरी करता था। जिस दिन एक्सीडेंट हुआ उस दिन मैं वहाँ मौजूद था। बिल्कुल नॉर्मल फ्रैक्चर हुआ था उसका पैर। यहाँ ट्रोमा में मैंने एडमिट करवाया। मेरे दो भाई और आए थे, और एक ईमानदार लड़का था, बिल्कुल ईमानदार लड़का, और डॉक्टरों की लापरवाही से उनको गलत ब्लड चढ़ा के और उनकी जो मौत हुई है उसका खामियाजा इस हॉस्पिटल प्रशासन को भुगतना पड़ेगा। और sachin के जो मौत हुई है उसका मुआवजा मिलना चाहिए। एक सरकारी नौकरी की मांग करते हैं, उनके परिवार को संबल दे और इसी चिकित्सा सेवा में उनके परिवार को एक नौकरी दे। और दूसरी बात यह है कि माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन है कि एक हमारा sachin गया है, आगे ऐसी लापरवाही नहीं हो किसी दूसरे sachin को जाना पड़े।
मैं ये कहना चाहूँगा कि ये कोई सामान्य घटना नहीं है। इस तरह की कितने ही जिंदगियाँ इस sms hospital में दम तोड़ चुकी हैं लापरवाही की वजह से। ये गंभीर एक लापरवाही है। यदि इस पर सख्त एक्शन सरकार ने नहीं लिया तो यानी कितने लोगों को ये मारेंगे, ये तो हत्या है, सीधी सीधी हत्या है। जब मेडिकल के लोग जानते हैं कि यदि गलत ब्लड चढ़ा देते हैं तो क्या होता है, ये तो सीधी सीधी हत्या है। इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई हो, टर्मिनेट हो नौकरी से, हत्या का मुकदमा उन पर दर्ज हो, हत्या का मुकदमा चले और परिवार को जो भी न्याय सरकार मुआवजा दे वो सरकार को देना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही गंभीर विषय है। ये पता लग गया कि गलत ब्लड की वजह से बच्चा गया है, नहीं तो यहाँ तो पता ही नहीं लगने देते, लीपापोती कर देते, स्टाफ कागजों को ही गायब कर देता है। ये तो परिजनों की जागरूकता से इस चीज़ का पता लग गया और पता लग गया तो हम इस मुद्दे को ठंडा नहीं होने देंगे, दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करके ही मानेंगे।
देखिए, ये प्रशासनिक अमले के सिस्टम की फेलियर की वजह से एक तेईस साल का बच्चा काल कलवित हो गया और प्रशासन अभी भी हाथ पर हाथ धरकर बैठा है। जान तो प्रशासन वापस नहीं दे सकता, कम से कम रेयर ऑफ रेयरेस्ट केस में इस केस को काउंट करके और प्रशासन अपनी जिम्मेदारी और गंभीरता संवेदना व्यक्त करे जनता के प्रति कि वाकई संवेदनशील प्रशासन है, तो एक करोड़ रुपए तुरंत प्रभाव से इस बच्चे के परिजनों के अकाउंट में प्रशासन आके दे, चेक दे, अकाउंट में ट्रांसफ़र करे, जो भी प्रक्रिया है, ताकि एक इनको जो जान तो वापस नहीं आती, एक संबल तो मिले और एक संविदा नौकरी नहीं, एक इनको प्रॉपर सरकारी नौकरी, क्योंकि बच्चे अपने पीछे कोई उत्तराधिकारी नहीं है बच्चे का, बहनें हैं घर पे, वृद्ध माँ बाप, उनकी भविष्य की एक करोड़ के दस करोड़ में भी पूर्ति नहीं हो सकती। तो एक व्यक्ति की सरकारी नौकरी तुरंत प्रभाव से दी जाए ताकि जो नुकसान तो ये झेल चुके, आगे इनको भी मरना नहीं पड़े, इसके लिए प्रशासन अपनी संवेदनशीलता दिखाए। अरे एक sms जैसे बड़े हॉस्पिटल सरकारी, जिस पे आदमी विश्वास आंख बंद करके आता है कि मेरा यहाँ इलाज हो जाएगा, निःशुल्क हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, उसमें आपने एक ब्लड ग्रुप गलत चढ़ा के जान ले ली। It is a rare rarest of rare murder case.